नमस्कार, leadindia Publishers Association के सेशन सवाल आपके में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर तरुणा एस गौड़। प्रियंका ने पूछा है कि मैं भारत में पत्रकार कैसे बन सकती हूं। इस विषय पर मैं आपको विस्तार से बताऊंगी कि अगर आपको भी पत्रकार बनना है तो आपको क्या करना चाहिए। सबसे पहले आपको ट्वेल्थ तक की अपनी पढ़ाई पूरी करनी चाहिए। उसके बाद में जब आप ग्रेजुएशन में एडमिशन लेने जा रहे हो तब आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि आप जो है किस संस्थान से पढ़ाई करना चाहते हैं। तो बेहतर तो होगा कि आप किसी अच्छे इंस्टीट्यूट से पढ़ाई करें, लेकिन ये जो प्राइवेट इंस्टीट्यूट होते हैं ये बहुत ज़्यादा महंगे होते हैं। इनकी फ़ीस जो होती है वो तीन चार लाख से कम नहीं होती। इसके बावजूद बीच-बीच में भी काफ़ी खर्चे होते रहते हैं। अगर मान लीजिए आप किसी छोटे शहर से आ रहे हैं तो आपको बाहर आके पढ़ाई करनी पड़ेगी, तो वो एक अलग से खर्च होगा। तो पढ़ाई अगर आप इंस्टीट्यूट से करते हैं बेहतर से तो अच्छा रहता है, एक्सपोजर ज़्यादा मिलता है, उनके खुद के अपने चैनल या फिर न्यूज़पेपर होते हैं जिसमें कि आपको इंटर्नशिप का मौका मिलता है। ये तो हुई कि आपने पढ़ाई की और अच्छे इंस्टीट्यूट से की, लेकिन अगर आपके सामने ये ऑप्शन ना हो तब आप क्या करेंगे? तब आपको ये करना चाहिए, आपको अपने आसपास ही किसी विश्वविद्यालय यानी कि यूनिवर्सिटी को देखना चाहिए जो कि इस विषय में पत्रकारिता में पढ़ाई करा रही हो। बहुत सारे विश्वविद्यालय हैं, इसके अलावा बहुत सारे ओपन यूनिवर्सिटीज़ भी हैं जो कि पत्रकारिता की पढ़ाई कराते हैं। लेकिन इन विद्यालयों से अगर आप पढ़ते हैं, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ तो बहुत अच्छे लेवल की हैं जिनका बहुत नाम है, जैसे जामिया मिलिया इस्लामिया है और माखनलाल चतुर्वेदी यूनिवर्सिटी है विश्वविद्यालय, ये जो आपका भोपाल में है। इसके अलावा बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी झांसी में है। इसके अलावा मध्य प्रदेश के अंदर है चित्रकूट ग्रामोदय विश्वविद्यालय, यहाँ से भी पत्रकारिता के कोर्स होते हैं। इनके अलावा और भी बहुत सारे कोर्स हैं जो डिग्री कोर्सेज या फिर आपके डिप्लोमा कोर्सेज कराते हैं। आप अपनी क्षमताओं के अनुसार, अपनी सुविधाओं के और अपने आर्थिक बजट के हिसाब से इनका चुनाव कर सकते हैं। लेकिन कुछ और विशेष चीज़ें हैं जो मैं आपको अनुभव से बताऊंगी कि आपके लिए और क्या ज़रूरी है कि आप पत्रकार भारत में कैसे बन सकते हैं। सबसे पहले एक पत्रकार को कम से कम, अगर आपको ये तो उसूल है, अगर आपको दो लाइन एकदम यूनिक और नई लिखनी है तो कम से कम आपने दो हज़ार लाइनें पढ़ी होंगी तब ही वो आप लिख पाएंगे, जो कि एक बेहतर लाइन होगी। ऐरा गहरा तो कोई भी लिख देता है, लेकिन अच्छा लिखने के लिए पढ़ना बहुत ज़रूरी है। तो आप सबसे पहले अपनी पढ़ने लिखने की हैबिट को मेंटेन रखिएगा। मोबाइल पे जो हम कंटेंट पढ़ते हैं वो उतना अच्छा नहीं होता, वो इन्फॉर्मेटिव होता है, बहुत इन्फॉर्मेटिव होता है, बहुत ज़्यादा भटकाने वाला भी होता है, लेकिन किताबें आपकी अच्छी दोस्त साबित हो सकती हैं। तो आपको पढ़ाई करनी चाहिए, किताबें पढ़नी चाहिए। अब ये ज़रूरी नहीं कि आप जर्नलिज्म की ही किताब पढ़ेंगे, आप उसके लिए लिटरेचर भी पढ़ें। लिटरेचर से भी बहुत ज़्यादा अच्छा जो आपका लेखन होता है वो बेहतर होता चला जाता है। तो एक पत्रकार बनने के लिए भारत में हो या कहीं भी, पढ़ना बहुत ज़रूरी है। आप जितना पढ़ेंगे आपके लिए अच्छा होगा। दूसरा, आपको लिखना भी आना चाहिए, क्योंकि पढ़ लेने से समझ तो बन गई आपकी, ज्ञान आपके पास आ गया, लेकिन आपको लिखना सीखना चाहिए कि लेखन होगा कैसे। जो पत्रकारिता में जो लेखन होता है वो दो तरह से होता है, एक होता है न्यूज़, हार्ड न्यूज़, दूसरा होता है फीचर राइटिंग। तो वो देखना होगा आप किसके लिए लिख रहे हैं। अगर आपकी जॉब लग गई है तब तो आप असाइनमेंट के अकॉर्डिंग फीचर या हार्ड न्यूज़ लिखेंगे, लेकिन अगर आपकी जॉब नहीं लगी है, आपको पत्रकार बनना है तो आप फीचर राइटिंग कीजिए, फीचर लिखिए। वो फीचर कभी भी स्पेस के अकॉर्डिंग जो है यूज़ हो जाते हैं। कहीं अखबारों में आपके नाम से फीचर छप जाएगा तो आपके लिए फ्यूचर में अच्छा होगा। फीचर मतलब कि आपने डिटेल से लिखा हो, जैसे एक सब्जेक्ट ले लिया, अब उसके बारे में आपने पूरा वर्णन किया, सबसे पहले उसका इंट्रोडक्शन आया, फिर उसके बारे में विस्तार से आया, फिर उसका क्लोजिंग रिमार्क आया। तो ये तीन चीज़ें इसको ध्यान में रखते हुए आपको लिखना चाहिए। मुझे लगता है इस विषय पर अलग से वीडियो होना चाहिए जो हम बाद में बनाएंगे। फिलहाल इस क्वेश्चन पे रहते हैं कि पत्रकार भारत में बनना हो तो क्या करना है। तो पहला हो गया पढ़ाई हो गई, जो फॉर्मल डिग्री हो गई। उसके बाद में आपने अपने ज्ञान को बढ़ाया लेखन से और पढ़ाई से। उसके बाद आपको इंटर्नशिप करनी चाहिए, बेहतरीन जगह से इंटर्नशिप करनी चाहिए। इंटर्नशिप के लिए अगर आपके पास ऑप्शन है तो आप किसी भी न्यूज़पेपर में जा सकते हैं, टीवी चैनल में जा सकते हैं। अगर आप गांव या फिर कस्बे से बिलोंग करते हैं तो ऐसा नहीं है कि आप पत्रकारिता वहां पे नहीं सीख सकते। सब कुछ ताकत तो आपके अंदर है, आपकी कलम के अंदर है। आप किसी भी लघु संस्थान न्यूज़पेपर से भी आप जो है इंटर्नशिप कर सकते हैं। वहाँ पर बल्कि आपको ज़्यादा अच्छा एक्सपोजर मिलेगा। आप अपने इलाके की समझ बूझ के अनुसार खबरों को लिखेंगे और वो अखबार उसमें प्रकाशित करेगा, या फिर वो वहाँ का टीवी चैनल, टीवी चैनल से तो उम्मीद नहीं करते क्योंकि वो उसका हेड ऑफिस दिल्ली में होगा और वो सिर्फ खबरें, व्यावसायिक खबरों को ही प्रेफरेंस देगा। तो बेहतर होगा आप अखबार को ही चुनें इंटर्नशिप के लिए, और नौकरी मिल जाती है तो और भी अच्छा है। तो इस तरह से आप अगर पत्रकार बनना चाहते हैं तो आप इन सब चीज़ों को ध्यान में रख सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।